हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के chapter crop production and management के एक और नए टॉपिक को डिस्कस करेंगे एंड that is sowing. यानी कि आज के इस सेशन में हम सीखेंगे कि मिट्टी में बीजों को कैसे बोया जाता है। प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी क्रॉप की और क्रॉप के कुछ टाइप्स की, और साथ ही साथ हमने फर्स्ट एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस यानी कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल कैसे करते हैं ये भी हमने सीखा था। और आज के इस सेशन में हम सेकेंड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस के बारे में बात करेंगे जो कि है सोइंग। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे अपने टॉपिक सोइंग को। प्रीवियस सेशन में मैंने आपको बताया था ना कि हमारे किसानों के पास, फार्मर्स के पास फार्मिंग के दौरान कई सारे टास्क होते हैं परफॉर्म करने के लिए, और उन सभी टास्क को हम क्या कहते हैं, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस कहते हैं। तो पहला स्टेप क्या होता है एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस का? प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, यानी कि आपने क्या करा है, खेती के लिए अपनी सॉइल को अब प्रिपेयर कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या आती है एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस की? सोइंग की, यानी कि जब आपके पास सॉइल अब रेडी हो चुकी है तो अब उस प्रिपेयर्ड सॉइल में आप क्या करोगे, बीजों को बोओगे, ठीक है ना। तो बेसिकली सोइंग मतलब क्या, बीजों को बोना, हिंदी में आपको मैंने बता दिया है। अब एक एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या हो सकती है सोइंग की, कि it is a process of scattering और putting the seeds into the soil. आप क्या करते हो सोइंग में, सॉइल में, मिट्टी में या तो आप बीजों को स्कैटर करते हो। स्कैटर मतलब क्या, फैलाना। तो सोइंग की प्रोसेस में आप मिट्टी में सीड्स को स्कैटर करते हो या फिर सिंपली आप, अ, मिट्टी में सीड्स को रख देते हो। क्यों? So as to, uh, so as to grow a new crop plant. क्यों कर रहे हो आप ऐसा? ताकि वो सीड जर्मिनेट हो और जर्मिनेट होने के बाद में एक उससे न्यू क्रॉप प्लांट डेवलप हो सके, एक न्यू क्रॉप प्लांट ग्रो करे, ठीक है। तो ये एक बेसिक डेफिनेशन है सोइंग की प्रोसेस की। अब it is the most important part of crop production. Crop production का ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ऑब्वियस सी बात है भाई, हमको खेती करनी है, हम चाहते हैं कि क्रॉप प्लांट्स जो है ग्रो करे, तो क्रॉप प्लांट्स तो तभी ग्रो करेंगे ना जब हम, अ, सीड्स को जो है ना सो करेंगे। अगर हमने सीड्स को सो करा ही नहीं तो क्रॉप प्लांट्स ग्रो कैसे करेंगे, और अगर क्रॉप प्लांट्स ग्रो नहीं करेंगे तो जिसके लिए भी आप कल्टीवेशन कर रहे हो, फ्रूट्स के लिए, वेजिटेबल्स के लिए, आ, गेहूं के लिए, सीरियल्स के लिए, पल्सेस के लिए, वो आपको कैसे मिलेगा, ठीक है। तो before sowing good quality of seeds are selected to produce healthy plants and high yield of crops. अब एक और चीज़ है, इससे पहले कि आप बीजों को बोना शुरू करो मिट्टी में, सबसे पहले तो आपको अच्छी क्वालिटी के सीड्स को सिलेक्ट करना इंपॉर्टेंट होता है। ऐसा क्यों? चलो एक एग्जांपल से हम समझते हैं। आपको टमाटर की खेती करनी है, ठीक है, और टमाटर की खेती करने के लिए सपोज़ हमने, अ, हम 100 टमाटर के बीज लेकर के आए हैं। ध्यान से समझते जाइएगा, हमें टमाटर की खेती करनी है और इसके लिए हमने क्या किया है, 100 टमाटर के बीज लेकर के आए हैं। हमने बहुत अच्छी तरीके से अपनी सॉइल को प्रिपेयर किया है, प्लॉइंग भी करी है, टिलिंग भी करा है, लेवलिंग भी करा है, मैन्योरिंग भी किया है, सब अच्छी तरीके से हमने कर लिया है। अब बारी आती है उन 100 टमाटर के बीजों को बोने की, और हमने Sowing की प्रोसेस भी कर ली है, ठीक है। बाकायदा हम सिंचाई भी कर रहे हैं अपने पौधों की। धीरे धीरे क्या हुआ, जो आपने, अ, 100 टमाटर के बीज डाले थे मिट्टी में, अब वो जर्मिनेट करने लगे, उनसे क्रॉप प्लांट जो है ग्रो करने लगे और वो अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रही है। फिर हमने क्या किया, बाकायदा हम सिंचाई भी कर रहे हैं पौधों की, है ना, पानी भी डाल रहे हैं और जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, अ, क्रॉप प्लांट्स की वो हम फुलफिल भी कर रहे हैं। अब जब बात आई टमाटर आने की, ऑब्वियस सी बात है टमाटर के पौधे आप उगाओगे तो उस पर फल तो आएंगे ही। तो जब बात आई टमाटरों के आने की तो आपने देखा, अच्छा एक चीज़ और, आपने 100 टमाटर के पौधे, अ, सीड्स लिए थे ना, उन 100 टमाटर के सीड से 100 टमाटर के पौधे आ चुके हैं, ठीक है ना, जितने सीड्स लिए थे उतने ही टमाटर के पौधे आ चुके हैं। अब उन 100 टमाटर के पौधों से क्या हुआ, 50 टमाटर के पौधे ऐसे आए जिनके टमाटर काफ़ी अच्छे थे, टमाटोज़ काफ़ी अच्छे थे, काफ़ी, अ, रेड भी थे, साइज़ में भी बड़े थे, काफ़ी जूसी थे, काफ़ी टेस्टी थे। लेकिन बाकी बचे हुए जो 50 टमाटर के पौधे थे उनके टमाटर कुछ अजीब से थे। एक तो साइज़ में छोटे थे, पीले पीले से थे और काफ़ी you know कड़क थे, उनमें बिल्कुल काफ़ी जूस भी नहीं था और वो टेस्टी भी नहीं थे। तो आपके पास जो अच्छे, अ, प्लांट थे टमाटर के, उनके टमाटरों को जब आपने मार्केट में जाने की, बेचने की कोशिश करी तो उसके आपको अच्छे रेट्स मिले। लेकिन वो वाले टमाटर जो कि साइज़ में छोटे थे, पीले पीले थे, उनको जब आप मार्केट में बेचने गए तो आपको उसके अच्छे रेट नहीं मिले। अब हुआ क्या, टारगेट आपका क्या था कि हम टमाटर की खेती करेंगे, इसलिए आप 100 बीज लेकर के आए थे। आपने एक्सपेक्ट किया था कि 100 टमाटर के बीज से आप, अ, 100 टमाटर के पेड़ जो है ना ग्रो कर लोगे और खूब जो है ना अच्छे टमाटर आएंगे और आप उनको बेचोगे मार्केट में ले जा करके। लेकिन हुआ क्या, 100 में से केवल 50 ऐसे निकले जिनके टमाटोज़ अच्छे थे, गुड क्वालिटी के थे और मार्केट में ले जा कर के आपको उसकी अच्छी प्राइस मिली। लेकिन वो वाले 50 टमाटर के पेड़ जिनके टमाटर अच्छे नहीं थे, उनका क्या हुआ, वो तो वेस्ट हो गए। तो हुआ क्या, टारगेट जितना आपने सेट किया था उतना आपको नहीं मिला। प्रॉब्लम कहाँ थी? भाई आपने पौधों की अच्छी देखभाल करी थी, आपने पानी अच्छे से डाला था, आपने खाद अच्छे से डाली थी, आपने सॉइल को प्रॉपरली प्रिपेयर भी किया था, लेकिन फिर भी 50 प्लांट अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और जो बाकी के 50 प्लांट हैं वो ठीक से ग्रो नहीं कर पाए, उनका जो, अ, उसमें से फल निकला वो भी अच्छा नहीं निकला। ऐसा क्यों? प्रॉब्लम हुई आपके सीड्स के सिलेक्शन में। वो जो आप 100 टमाटर के बीज लेकर के आए थे ना, उनमें से 50 टमाटर के जो बीज थे वो काफ़ी अच्छे थे, गुड क्वालिटी के थे, इसलिए उनसे जो पौधे निकले वो अच्छे से बड़े हो पाए और उन पौधों से जो फल निकला वो भी अच्छे थे। लेकिन 100 में से वो जो 50 सीड थे ना, उनकी क्वालिटी, जो रिमेनिंग 50 सीड्स थे उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं थी। क्वालिटी अच्छी ना होने के कारण क्या हुआ, उनसे जो पौधे निकले, अ, वो इतने कोई ख़ास नहीं थे और उन पौधों से जो फल निकले वो तो और ही बकवास थे। ठीक है, तो अच्छे क्वालिटी के सीड्स का सिलेक्शन करना भी क्या होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है। आप बाकी की प्रोसेस भले ही बहुत अच्छे से करो, लेकिन अगर आपने सीड्स का सिलेक्शन नहीं किया है तो रिज़ल्ट जो होगा वो उतना अच्छा नहीं होगा, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो उतना तो नहीं मिलेगा। ठीक है, अब एक और, अ, आपकी, अ, बुक में एक एक्टिविटी दी गई है कि कैसे आप डिसाइड करो कि सीड अच्छे हैं या बुरे हैं। तो उसमें आपको बोला गया है सिंपल आपको एक कंटेनर लेना है, एक बीकर लेना है और सपोज़ आपके पास मुट्ठी भर क्या है, कुछ बीजें हैं, कुछ सीड्स हैं, और अब क्या करना है, इस बीकर में आपको पानी डाल देना है और इसी पानी में आपको सीड्स को डाल देना है। अब वो वाले सीड्स जो कि कंटेनर के बॉटम में जाकर के सेटल होंगे, ठीक है, उन सीड्स को आप मानोगे क्या, good quality seeds, good quality seeds. और वो वाले सीड्स जो कि इस पानी में ऊपर की तरफ तैरते हुए दिखाई देंगे उनको हम बोलेंगे बैड क्वालिटी सीड्स। अभी आपके पास मुट्ठी भर सीड्स हैं, देखने से तो पता चलेगा नहीं कि कौन से अच्छे क्वालिटी के हैं कौन से नहीं हैं, किससे अच्छे पौधे निकलेंगे किससे नहीं निकलेंगे। तो उसको टेस्ट करने के लिए एक छोटी सी एक्टिविटी दी गई है कि एक कंटेनर लो, उसमें पानी भरो, पानी में डाल दो बीजें, तो वो वाले बीज जो नीचे जाके सेटल हो जाएंगे वो समझ लो अच्छी क्वालिटी के हैं, और वो वाले बीज जो कि, अ, तैर रहे हैं ऊपर पानी में वो बैड क्वालिटी के सीड्स हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ऐसा क्यों हुआ, क्यों बैड क्वालिटी वाले जो सीड्स हैं वो ऊपर की तरफ तैरते रहे और अच्छे वाले नीचे जाके सेटल हो गए? एक्चुअली हुआ क्या, बैड क्वालिटी सीड्स में, अ, किसी तरह का इन्फेक्शन था, ठीक है ना, बैक्टीरिया का होगा या फंगस का होगा। आपने देखा होगा जब भी किसी अनाज में कीड़ा लगता है ना, तो कीड़े क्या करते हैं, जाकर के जो वर्म्स होती हैं, जो इल्लियाँ होती हैं, अनाज के अंदर जाकर के घुस जाएंगी और अंदर से अनाज को खोखला कर देंगी। दालों में कभी-कभी कीड़े लग जाते हैं, तो दाल में अगर आपने देखा हो, दाल का आप एक दाना लेना जिसमें कीड़ा लगा हो, अंदर से उसमें देखना, तोड़ के उसको देखना, तो अंदर से दाल पूरी खोखली हो चुकी रहेगी, पूरी हॉलो हो जाएगी। क्यों? क्योंकि कीड़ा घुसता है, इन्फेक्शन होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म घुसता है और अंदर से जा कर के जो सीड ग्रेन होते हैं उनको खोखला कर देते हैं। तो होगा क्या, अ, जो सीड ग्रेन है वो हल्के हो जाएंगे और हल्की चीज़ तो पानी में तैरेंगी ही ना।
ये वाले जो बीज थे जो कि नीचे जाकर के सेटल हुए थे, इनमें किसी भी तरह का इन्फेक्शन नहीं हुआ था, इनमें कीड़े नहीं लगे थे, तो ये खोखले नहीं हुए थे, ये भारी थे। भारी होने के कारण जैसे ही पानी में डाला तो ये नीचे जाकर के सेटल हो गए। लेकिन ये वाले जो ऊपर जो सीड्स तैर रहे थे वो तैरे क्यों? क्योंकि उनमें इन्फेक्शन था, अंदर से वो खोखले थे, हल्के थे, इसलिए पानी में ऊपर की तरफ तैरते रहे। तो ये पहचान होती है गुड क्वालिटी और बैड क्वालिटी सीड्स के बीच में। ठीक है, I hope अभी तक की जो हम बात कर रहे हैं वो सभी के समझ में आ रही होगी। अब क्या करना है, आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। अब मेथड्स ऑफ सोइंग, कि बीजों को बोया कैसे जाता है। तो एक होता है मैनुअल सोइंग। मैनुअल मतलब क्या कि इंसान करते हैं, लोग करते हैं, हमारे किसान करते हैं। Seeds are sown in the soil by hand और manually are called, also called broadcasting. ठीक है ना, ब्रॉडकास्टिंग एक वर्ड है, यानी कि जब हम हाथों से ही मिट्टी में, हाथों से ही मिट्टी में जब सीड्स को सो करते हैं, बीजों को बोते हैं, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ब्रॉडकास्टिंग कहते हैं। इन दिस मेथड कैसे होता है वो भी देख लेते हैं। In this method the seeds are taken in the hand and gradually scattered in the entire plugged field. हुआ क्या कि आपने अपनी सॉइल को प्रिपेयर किया था, आपकी जो सॉइल थी वो प्लग्ड थी। अब हुआ क्या, आपने एक हाथ में मुट्ठी भरी सीड से और उसको आपने ऐसे रैंडमली स्कैटर करना शुरू कर दिया। आपने देखा होगा कई बार लोगों को पिक्चर वगैरह में, मूवीज वगैरह में लोग क्या करते हैं, हाथों में बीजों को लेते हैं और ऐसे रैंडमली स्कैटर करते रहते हैं। ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ब्रॉडकास्टिंग कहते हैं। इंसान कर रहे हैं, हाथों द्वारा ये काम हो रहा है, बीजों को बोया जा रहा है, उसको हम क्या कहते हैं, broadcasting. This is one of the traditional method. ये एक ट्रेडिशनल मेथड है, ऐसा नहीं कि अभी अभी जो है ना हमने बीजों को हाथ से स्कैटर करना शुरू किया है या एक या दो साल पुराना है, बहुत पहले से ब्रॉडकास्टिंग मेथड जो है यूज़ हो रहा है सीड्स को सो करने के लिए। This method is not good because, अच्छा अब इस मेथड की थोड़ी सी बुराई कर लेते हैं कि ये मेथड अच्छा नहीं है। क्यों अच्छा नहीं है? Because there is no proper spacing और proper depth at which the seeds are sown by hands. Obvious सी बात है, आप क्या कर रहे हो, हाथ से रैंडमली बीजों को फेंक रहे हो, स्कैटर कर रहे हो। अब कौन सा बीज कहाँ जाकर के गिर रहा है आपको क्या पता। हो सकता है कि सपोज आपके पास इतना बड़ा एरिया है, इतना बड़ा एरिया है और इस एरिया में आप क्या कर रहे हो, हाथ से बीजों को फेंक रहे हो, स्कैटर कर रहे हो। तो हो सकता है कि यहाँ पे कहीं बहुत सारे सीड्स एक साथ आ गए हों और यहाँ पे थोड़े कम हों, फिर यहाँ पे बहुत सारे सीड्स एक साथ गिर गए हों जाकर के, क्योंकि आप क्या करो, गिरा ही तो रहे हो ना सीड्स को, तो कौन सा बीज कहाँ जाकर के गिर रहा है ये आपको क्या पता। यहाँ पे बीज ज़्यादा गिर गए, यहाँ पे कम गिरे, यहाँ पे फिर से ज़्यादा गिर गए, यहाँ पे हम बोलते हैं कि फिर से क्या हुआ, ज़्यादा गिर गए। तो यहाँ पे अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है सीड्स का। सीड्स के बीच में प्रॉपर स्पेसिंग नहीं है। यहाँ पे जहाँ पे सीड्स ज़्यादा हैं तो जहाँ पे मतलब जिस एरिया में सीड्स ज़्यादा गिरे वहाँ पे सीड्स के बीच में प्रॉपर स्पेसिंग नहीं है। यहाँ पे स्पीड, स्पीड जो हमारे गे-, अ, अ, वो थे सीड्स थे, जो बीज थे वो कम गिरे थे, तो वहाँ पे सीड्स के बीच में स्पेसिंग है। तो कहीं है कहीं नहीं है, प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, इवन डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने क्या करा है, बस हाथ से रैंडमली बीजों को फेंका है, स्कैटर किया है, ठीक है ना, ब्रॉडकास्टिंग मेथड आपने परफॉर्म किया है। प्लस एक तो स्पेसिंग नहीं है, हम बोल रहे हैं कि दूसरी चीज़ क्या कि प्रॉपर डेप्थ यानी कि प्रॉपर गहराई, जितनी गहराई में बीजों को बोना चाहिए, ऐसा भी नहीं कि सबसे अंदर वाली लेयर में सॉइल की जा करके आपने जो है ना बीजों को बो दिया है। प्रॉपर डेप्थ भी इंपॉर्टेंट होती है, कितने डेप्थ पे कौन सा सीड गिर रहा है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो बस ऐसे रैंडमली फेंक देने से ना आपको ये पता है कि कौन सा सीड कहाँ जाके गिर रहा है, कितनी स्पेसिंग में गिर रहा है, कितनी डेप्थ में गिर रहा है, सब भगवान भरोसे चल रहा है। तो कुल मिलाकर के ये मेथड अच्छा नहीं है। दूसरा एक और ड्रॉबैक है ब्रॉडकास्टिंग मेथड का कि आपने क्या किया है, रैंडमली जो है ना सीड्स को फेंक दिया, अब प्रॉपर गहराई में तो वो गए नहीं। आई चिड़िया, कितने आपने फेंके थे, सपोज 100 आपने सीड फेंके थे और आपने सोचा था कि इन 100 सीड से 100 पौधे जो है उग जाएंगे। अब ऊपर से आई चिड़िया, चिड़िया ने क्या किया, वो जो ऊपर ऊपर सीड पड़े थे ना, 50 सीड्स खा करके चली गई। अब जब पौधों की उगने की बारी आई तो आपने देखा कि केवल 50 ही उगे, डाले से थे सीड्स आपने 100 और कितने क्रॉप प्लांट्स उगे, केवल 50। ऐसा क्यों? क्योंकि 50 तो चिड़िया आई और खा करके चली गई। तो बर्ड्स आकर के जो है खा के चली जाती हैं, कब? अगर सीड्स प्रॉपर डेप्थ में ना हो, क्योंकि ऊपर ही ऊपर पड़े हैं ना, तो चिड़िया तो आकर के खा ही लेंगी, चुग ही लेंगी वो सीड्स। तो इसीलिए कुल मिलाकर के ये मेथड अच्छा नहीं है। ट्रेडिशनल मेथड है, कन्वीनियंट है, बस सीड्स को स्कैटर करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा ह्यूमन लेबर इसमें रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन कुछ भी कहो अच्छा तो नहीं है। फिर क्या करें, ये तो समस्या हो गई ना हम ना, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक दूसरा मेथड जो है परफॉर्म करेंगे जिसको हम कहते हैं सीड ड्रिल। ये it is a mechanical method, ये एक मैकेनिकल मेथड होता है सोइंग का, बाय यूजिंग अ ट्रैक्टर और बुलक ड्रिवन। बेसिकली या तो ट्रैक्टर, अ, से भी हो जाता है काम, या जो बुलक होती है यानी कि जो बैल होती हैं उनके थ्रू भी ये, अ, जो मेथड है ये परफॉर्म किया जा सकता है। अब सीड ड्रिल होता क्या है, it is a long iron tube having funnel at the top. यहाँ पे एक फनल शेप का, ठीक है ना, फनल, अ, शेप्ड एक स्ट्रक्चर होता है और इस फनल को, शेप्ड स्ट्रक्चर क्या, फनल ही होता है, इस फनल को जो है लोहे की एक लंबी सी, अ, ट्यूब के साथ कनेक्ट किया जाता है और इस पूरे सेटअप को हम क्या कहते हैं, सीड ड्रिल कहते हैं। क्या समझा मैंने, सीड ड्रिल क्या है, एक अपैरेटस है, एक टूल है जिसमें कि एक फनल होता है, फनल को शायद पिपड़ी कहते हैं हिंदी में, I don't know, ठीक है, तो फनल होता है और इस फनल को जो है एक लंबी सी लोहे की ट्यूब जो अंदर से खोखली होती है, लोहे की लंबी सी ट्यूब के साथ कनेक्ट किया जाता है, ठीक है ना। अब ये ट्यूब कहाँ जाएगी? ये जो हमारी ट्यूब है ये तो एक तरफ से फनल से कनेक्टेड है, दूसरी तरफ से ये किससे कनेक्टेड होती है? ये कनेक्टेड होती है प्लॉ से। अगर आपको याद हो तो प्रीवियस सेशन में मैंने आपको बताया था कि आ, खेत को आ, जोतने के लिए, प्लॉइंग की प्रोसेस के लिए क्या यूज़ किया जाता है। कई सारे टूल्स, एग्रीकल्चरल टूल्स यूज़ किए जाते हैं ना। एक होता है कल्टीवेटर जो कि आज के टाइम पे यूज़ किया जाता है, एक होता है हमारा फावड़ा, ठीक है, जिसको हम हो कहते हैं, और एक होता है प्लॉ, ठीक है ना। प्लॉ कैसा होता है? प्लॉ में हम बोलते हैं कि एक लंबा सा ऐसा you know एक बीम होती है जिसको हम प्लॉ शेफ्ट कहते हैं। लिख देती हूँ मैं, ये होता है प्लॉ शेफ्ट, ठीक है। इस प्लॉ शेफ्ट के इधर साइड में क्या होता है, एक हैंडल होता है और इसी हैंडल में राइट एंगल पर एक ब्लेड लगी होती है, ट्रायंगुलर ब्लेड लगी होती है हैंडल के पास। अब ये ब्लेड लकड़ी की भी हो सकती है और लोहे की भी हो सकती है। इस ब्लेड को हम क्या कहते हैं, इस ब्लेड को हम कहते हैं प्लॉ शेयर। क्या कहते हैं? प्लॉ शेयर, ठीक है। और ये जो दूसरा एंड है ना प्लॉ शेफ्ट का, यहाँ पे एक और लकड़ी की बीम लगी होती है, यानी कि लकड़ी का एक मोटा डंडा लगा होता है। इस मोटे डंडे को जो बुलक्स होते हैं, यानी कि जो बैल होते हैं, दो बैल, उनके कंधे पे रखा जाता है। तो बैल जब चलते हैं तो ये जो आप बोल सकते हो कि जो बीम है ये भी साथ में जो है ना उनकी घिसटती जाती है। तो जब ये घिसटेगी तो इस हैंडल को जो है, जैसे ये हैंडल है, इसको कहाँ रखा जाता है, इसको रखा जाता है सॉइल के पास, ठीक है, सॉइल के पास रखा जाता है। तो जैसे जैसे बैल आगे बढ़ेंगे, ये वाला जो लकड़ी का डंडा है जो उनके कंधे पे रखा है वो आगे बढ़ेगा, वो आगे बढ़ेगा तो ये प्लॉ शेफ्ट आगे बढ़ेगी, प्लॉ शेफ्ट आगे बढ़ेगा तो ये जो हैंडल है इसको नीचे किया जाता है ताकि ये जो ब्लेड है प्लॉ शेयर जिसको हम बोल रहे हैं ये कहाँ जाए, मिट्टी में जाए। और जैसे जैसे बैल आगे बढ़ेंगी ये प्लॉ शेयर क्या करेगा, मिट्टी में गड्ढा बनाते हुए आगे जाते जाएगा, ठीक है। तो ये प्लॉइंग की प्रोसेस होती है। पिछले सेशन में भी मैंने आपको समझाया था। तो होता क्या है, ये पूरा हुआ क्या प्लॉ का स्ट्रक्चर कि कैसे प्लॉ काम करता है। अब ये जो हमने बनाया है ना अपना दूसरा टूल जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है सीड ड्रिल। इस सीड ड्रिल का जो ये आयरन ट्यूब है ना, इस आयरन ट्यूब को इसी प्लॉ के साथ कनेक्ट करना पड़ता है। क्या बोला मैंने, ये है सीड ड्रिल, फनल शेप का स्ट्रक्चर हो गया, इसको हमने लोहे की बनी एक लॉन्ग ट्यूब से कनेक्ट किया और इसी लॉन्ग ट्यूब को हम दूसरे एंड से इसी प्लॉ के साथ क्या करते हैं, प्लॉ मतलब हल, ठीक है ना, इस हल के साथ कनेक्ट कर देते हैं।
अब होता क्या है, बैल बढ़ी आगे तो ये वाला, अ, जो बीम है, लकड़ी है, ये भी आगे बढ़ी, यानी कि ये जो आपका पूरा हल है वो चलने लगा। हल चला तो क्या हुआ, ये जो प्लॉ शेयर है यानी कि जो ये ब्लेड है ये आगे बढ़ी, इसने क्या करा, ज़मीन में यानी कि मिट्टी में गड्ढा खोद दिया। अब हुआ क्या, फार्मर्स आए और उन्होंने इस फनल शेप्ड स्ट्रक्चर में सीड डाल दिए। अब ये सीड कहाँ गए, इस लॉन्ग ट्यूब में गए। ये लॉन्ग ट्यूब किसके साथ कनेक्टेड है, इसी हल के साथ कनेक्टेड है। तो जैसे जैसे बैल आगे बढ़ेंगे, ये जो प्लॉ शेयर है, हल का ये जो प्लॉ शेयर है, ये गड्ढा आगे बनाता जाएगा और इन्हीं गड्ढों में फनल में जो सीड डाले हुए हैं वो सीड उन गड्ढों में जाते जाएँगे। I hope ये सभी को समझ में आ रहा होगा। पूरा हल का स्ट्रक्चर मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है, किस तरीके से वो काम करता है वो मैंने आपको समझा दिया है। इसी हल को हम सीड ड्रिल के साथ जब कनेक्ट कर देते हैं तो जब प्लॉइंग की प्रोसेस होती है, यानी कि जब हल चलता है, ज़मीन में सॉइल में गड्ढे होते जाते हैं, फरोज बनते जाते हैं और इन्हीं फरोज में फनल में जो हम फार्मर्स सीड डालते हैं, बीज डालते हैं, वो बीज गड्ढों में जा कर के गिर जाते हैं, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं सीड ड्रिल मेथड, जिसकी जो कि हम बोलते हैं कि मैकेनिकल मेथड होता है। वैसे जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है बाय यूजिंग अ ट्रैक्टर और बुलक, या तो बैलों का यूज़ कर लो या फिर अगर हल चलाना है तो ट्रैक्टर का यूज़ कर लो। जो भी, वो तो बात है ना कि किसान के पास कितना पैसा है, कम पैसा है तो वो लो इन्वेस्टमेंट करके बैलों को चलवाएगा, ज़्यादा पैसा है तो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके जो है आ, वो ट्रैक्टर ले आएगा, ट्रैक्टर की हेल्प से जो है ना कल्टीवेटर चलाएगा, कल्टीवेटर को कनेक्ट कर देगा किसके साथ, सीड ड्रिल के साथ, तो कल्टीवेटर आगे बढ़ेगा और गड्ढे बनाते जाएगा और साथ ही साथ बीज भी उसमें ड्रॉप होते जाएँगे गड्ढों में, ठीक है। डिपेंड करता है कि किसान के पास पैसा कितना है, वो कितना इन्वेस्ट कर सकता है। फिर इसके बाद में this is Tide. अच्छा, अब ये जो मैंने एक्सप्लेन किया है वो यहाँ पे लिखा हुआ है, seed drill is a long tube, iron tube having funnel at the top. This is tied with the plow and seeds are put into the funnel of seed drill. These seeds are gradually released and sown into the soil furrows made by the plow. हल यानी कि प्लो जो गड्ढे बनाएगा उन्हीं गड्ढों में सीड जो है सो होते जाएँगे। Thus using seed drill for sowing, the seeds are sown at correct depth, correct interval and in regular rows. Therefore, it prevents overcrowding of plants and each plant gets sufficient sunlight, nutrients and water from the soil. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पूरी लाइन है कि सीड ड्रिल को यूज़ करने से फ़ायदा क्या होता है। सीड ड्रिल को यूज़ करने का फ़ायदा ये होता है कि सबसे बड़ी बात, जो दो बीज होते हैं वो एक रेगुलर डेप्थ पे, सभी के सभी सीड्स रेगुलर डेप्थ पे सो होते जाते हैं, यानी कि बीज जो है सभी एक ही डेप्थ पे बोए जाते हैं, ठीक है ना। जब हम बात कर रहे थे स्कैटरिंग वाले की तो मैंने आपको बताया था ब्रॉडकास्टिंग में क्या होता है, कहीं बीज जो है ना ज़्यादा डल गए, कहीं कम डल गए, कहीं सीड्स अच्छी प्रॉपर डेप्थ पे पड़े हैं, कहीं ऊपर ही ऊपर पड़े हैं, तो ऊपर ही ऊपर जो सीड पड़े हैं उनको बर्ड आकर के खा के चली गई। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, बाकायदा भाई जो आपके पास हल है वो तो एक समान ही गड्ढे खोदेगा ना, एक ही डेप्थ के गड्ढे खोदेगा, तो सभी के सभी जो सीड्स होंगे वो एक ही डेप्थ में जाएंगे। प्लस सीड्स के बीच में एक रेगुलर इंटरवल्स भी होता है, ऐसा नहीं कि भीड़ लगी हुई है, कहीं बहुत स्पेस है कहीं कम स्पेस है, रेगुलर इंटरवल्स पे जाएंगे, रेगुलर डेप्थ पे जाएंगे, प्रॉपर डेप्थ पे जाएंगे, ताकि चिड़िया जो है उसको आगे खाए ना। और साथ ही साथ हम बोलते हैं कि ओवर क्राउडिंग भी प्लांट्स की प्रिवेंट करी जा सकती है। ऑब्वियस सी बात है, अगर एक साथ कहीं बहुत सारे बीज आ गए तो बीज क्या होगा, जर्मिनेट होंगे, उनसे जो है ना क्रॉप प्लांट्स ग्रो करेंगे, तो होगा क्या, एक ही जगह पे बहुत सारे क्रॉप प्लांट्स हो जाएंगे, यानी कि ओवर क्राउडिंग हो जाएगी, भीड़ हो जाएगी पौधों की। तो सीड ड्रिल का यूज़ करके भीड़ को जो है अवॉइड किया जा सकता है, ताकि सभी हर एक क्रॉप प्लांट को जो है सफिशिएंट न्यूट्रिएंट मिले, पानी मिले, सनलाइट मिले सॉइल के थ्रू। I hope इतना सभी को समझ में आया होगा। अब आगे क्या है, The seeds sown in furrows by this method are covered by soil, therefore cannot be picked by and eaten by birds. इसके बाद में गड्ढों में जो हमने सीड डाले हैं उसके ऊपर मिट्टी हम डाल देते हैं ताकि चिड़िया आकर के इनको खा ना पाए। It also saves time and labour. Time भी बचता है और लेबर भी बचता है। Bullock, bullock driven seed drill had just one long iron tube with a funnel, while the tractor driven seed drill has 5 to 6 iron tubes joined together with a common funnel at the top. Uh, वो वाला सीड ड्रिल जो कि uh, बैलों से चलता है, उस सीड ड्रिल में केवल एक ही आयरन की ट्यूब होती है, और वो वाला सीड ड्रिल जिसको ट्रैक्टर चलाता है तो उसमें क्या होता है, जैसे कि ये एक फनल है, अब इस कॉमन फनल को कई सारी आयरन ट्यूब्स के साथ जो है कनेक्ट कर दिया जाता है। ठीक है, कई सारे आयरन ट्यूब्स के साथ कनेक्ट किया जाता है, तो एक टाइम पे कई सारे सीड्स को एक साथ जो है बो दिया जाता है। ये एक रियल इमेज है सीड ड्रिल की, आप देख सकते हो कि ये फनल शेप्ड स्ट्रक्चर है, इसमें बीज डाले जाते हैं और ये देखो कितने सारे यहाँ पे आयरन ट्यूब्स लगी हुई हैं और हर एक आयरन ट्यूब को जो है हल से कनेक्ट किया गया है। ये क्या है, ये सारी आयरन ट्यूब है, ठीक है। और ये देखो, ये जो आपको पूरा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा, ये वाला, ये वाला स्ट्रक्चर क्या है, ये है पूरा हल। ये जाता है या तो ट्रैक्टर से कनेक्ट हो जाता है या बैलों से कनेक्ट हो जाता है, क्योंकि इसमें आयरन ट्यूब ज़्यादा है, इसका मतलब डेफिनेटली ये वाला जो हल होगा ये ट्रैक्टर ड्रिवन होगा, ट्रैक्टर से चलेगा। तो आगे हमारा जो है ट्रैक्टर आ जाता है और पीछे देखो, पीछे क्या है, यहाँ पे हल लगा हुआ है, ठीक है ना। तो हल में देखो यहाँ पे आपको बहुत सारी ब्लेड्स दिखाई दे रही होंगी। तो जैसे जैसे ट्रैक्टर आगे चलेगा, ये जो प्लॉ है, ये जो हल है, ये आगे बढ़ेगा और प्लॉ के नीचे ये जो ब्लेड्स लगी हुई हैं, जिनको हम प्लॉ शेयर कहते हैं, ये गड्ढा बनाती जाएंगी।
ऊपर से जो किसान हैं इस फनल में सीड डालते जाएंगे। तो जैसे जैसे गड्ढे बनते जाएंगे, फरोज बनते जाएंगे, इन ट्यूब्स की हेल्प से सीड्स जो हैं उन गड्ढों में आते जाएंगे, रेगुलर इंटरवल्स पे, रेगुलर स्पेसेस पे, प्रॉपर डेप्थ पे, ठीक है। और फिर ऊपर से मिट्टी से कवर कर दिया जाता है। तो ये बात हुई किसकी, सोइंग की, कि सोइंग कैसे करी जाती है। दिख रहा होगा यहाँ पे आपको, देखो यहाँ पे एक ट्रैक्टर है, यहाँ पे तो फनल भी बहुत सारे हैं और ट्यूब्स लगी हुई हैं, गड्ढे खोद रहे हैं और बीज को बो रहे हैं। ये ट्रेडिशनल मेथड है जहाँ पे बैलों का यूज़ कर रहे हैं किसान और एक ही यहाँ पे आपको ट्यूब दिखाई दे रही होगी, ठीक है। अब इसके बाद में ये कहानी हुई किसकी, सोइंग की। अब कुछ प्रिकॉशंस हैं जो कि लेने पड़ते हैं सोइंग के टाइम पे। The following precautions should be taken while sowing seeds in the soil, ठीक है। कौन कौन से? The seeds should be sown at right depth in the soil suitable for germination. सही डेप्थ होना ज़रूरी है। If the seeds are just spread on the surface of the soil, then the seeds will be eaten up by the birds. Uh, uh, birds. Obviously बात है, अगर केवल आपने सॉइल में जो है ना फेंक दिया है, स्कैटर कर दिया, तो चिड़िया आकर के खा जाएंगी। And if the seeds are sown too deep, अगर बहुत ज़्यादा ही गहराई में आपने बीजों को बोया है तो क्या होगा, they may get, they may not germinate, वो जर्मिनेट ही नहीं हो पाएंगे। क्यों? Because they can not breathe, वहाँ पे वो ब्रीद नहीं कर पाएंगे। भाई जितना आप मिट्टी में, मिट्टी की डीपर लेयर्स में जाओगे ना, आपको समझ में आएगा कि जो सॉइल है ना वो बहुत टाइट होती जाती है, यानी कि सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस नहीं होती हैं। अगर स्पेसेस ज़्यादा नहीं होंगी तो वहाँ पे एयर भी ज़्यादा नहीं होगी। तो अगर आपने सीड को, बीज को बहुत सॉइल की डीपर लेयर में जा कर के बोया है तो क्या होगा, सीड जैसे ही जर्मिनेट करेगा उससे नन्ही नन्ही रूट्स वगैरह निकलेंगी, तो वो रूट्स जो है ना उनको एयर ही नहीं मिलेगी, और अगर एयर नहीं मिलेगी तो फिर वो ब्रीद कैसे करेंगी, और अगर ब्रीद नहीं करेंगी तो आगे की ग्रोथ नहीं हो पाएगी, यानी कि आपका सीड जो है वो जर्मिनेट नहीं हो पाएगा, ठीक है। So the seeds should be sown at right depth in the soil which is suitable for germination. तो सही जर्मिनेशन वाली डेप्थ में सो करना ज़रूरी है। This right depth is learned by experience. Obvious सी बात है, अगर एक साल अगर आपने खेती करी है तो आप बहुत सारी चीज़ें सीखोगे। वही अगर आप दस साल खेती करोगे तो दस साल का एक्सपीरियंस आपके पास आ जाएगा। तो जितना आप कोई भी चीज़ करते जाओगे एक्सपीरियंस आपको मिलता जाएगा, आप नई नई चीज़ें सीखते जाओगे। सेकेंड प्रिकॉशन क्या हो सकता है, the seeds should, should be sown at right intervals और स्पेसिंग, उनके बीच में स्पेस प्रॉपर होना चाहिए। The seeds should neither be placed too close nor too far apart. ऐसा भी नहीं कि सीड्स को हम एक सीड यहाँ है तो दूसरा यहाँ है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, बहुत उनके बीच में गैप भी नहीं होना चाहिए और ना ही सीड्स के बीच में स्पेस बहुत कम होनी चाहिए, ठीक है। This is because if the seeds are sown too close then plants formed them from them will also Too close and will not get enough sunlight, water and other nutrients. बहुत सारे यहाँ पे आपने अगर एक साथ बीज बो दिए तो इन सभी बीजों से एक एक पौधा निकल आएगा, है ना। अब देखो इतने से एरिया में छः प्लांट्स ग्रो कर रहे हैं, तो इन छः प्लांट्स को न्यूट्रिएंट चाहिए, सॉइल, सनलाइट चाहिए है, पानी चाहिए है, तो ये सभी के सभी छः प्लांट क्या करेंगे, आपस में कॉम्पिटिशन करने लगेंगे कि तुम नहीं लोगे सॉइल से पानी हम लेंगे, तुम नहीं लोगे सॉइल से न्यूट्रिएंट्स हम लेंगे। तो छः के छः प्लांट एक ही कम से कम जगह में आकर के बैठ गए हैं, ग्रो कर रहे हैं और आपस में कंपटीशन कर रहे हैं, ठीक है। तो कंपटीशन, भाई कंपटीशन अच्छा होता है, हेल्दी कंपटीशन अच्छा होता है, लेकिन ये लोग तो आपस में भाई बहन ही लड़ रहे हैं, तो फिर कैसे काम हो पाएगा। तो ये कंपटीशन अच्छा नहीं है, ठीक है। Thus an appropriate distance between the seeds is important to avoid overcrowding of seeds या प्लांट्स, प्लांट्स की ओवरक्राउडिंग से बचना चाहिए। This allows the plants to get sufficient sunlight, nutrient and water from the soil. दूर दूर रहेंगे तो पानी भी मिलेगा सबको, न्यूट्रिएंट भी मिलेगा, सनलाइट भी मिलेगा, वरना आपस में ही लड़ते रहेंगे। On the other hand if the seeds are sown too far apart then it will be wastage of field space. अब कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा ठीक है मैम कि पास पास नहीं कर सकते हैं तो दूर दूर कर देते हैं। अरे दूर करोगे तो क्या होगा, वेस्टेज होगी ना फील्ड की। आपकी फील्ड में सौ पौधे लग सकते हैं, लेकिन अगर आपने दो दो you know पचास लगाए हैं दूर दूर करके, तो जो आपका लैंड है वो उस एरिया का वेस्टेज होगा कि नहीं होगा। सौ लग सकते हैं, कैपेसिटी सौ प्लांट्स को लगाने की, लेकिन आपने केवल पचास लगाए हैं, तो इसका भी कोई सेंस नहीं बनता। तो ये प्रिकॉशंस हैं कुछ जो कि, अच्छा एक और है, the seeds should not be sown in dry soil. Moisture in the soil is necessary for germination of seeds. So if seeds are sown in dry uh, soil, they may not germinate at all. Moisture ज़रूरी होता है सॉइल में। सॉइल में अगर आप मॉइस्चर नहीं डालोगे तो सीड जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे। तो जब बीजों को बोने की बारी आती है तो सॉइल क्या होनी चाहिए, गीली होनी चाहिए। The seeds should not be sown in a highly wet soil. बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल मिट्टी जो है ना पानी के नीचे दबी हुई है। If the seeds are sown in a highly wet soil, then on drying, the soil surface becomes hard, and because of this hard surface, soil uh, the germination plumule will be unable to come out of ground. होगा क्या, अगर आपने लबालब पानी भर दिया अपनी मिट्टी में तो जैसे ही पानी सूखेगा मिट्टी हो जाएगी कड़क, मिट्टी हो जाएगी टाइट। अब सीड से जब छोटे छोटे नन्हे नन्हे जो है ना शूट निकलेंगे, रूट निकलेंगे, तो वो इस टाइट सॉइल में जो है ना पेनिट्रेट नहीं कर पाएंगे, और अगर पेनिट्रेट नहीं करेंगे तो फिर सर्वाइव कैसे करेंगे, यानी कि जर्मिनेशन वहीं के वहीं रुक जाएगा। इतना आया समझ में? Moreover, uh, the seeds are not able to respire properly due to lack of air under these conditions of hard surface of soil. Obvious सी बात है, है ना। मैंने आपको क्या समझाया कि लबालब आपने मिट्टी में जो है ना पानी भर दिया, पानी सूखा, मिट्टी कड़क हो गई। मिट्टी कड़क हो गई मतलब क्या, सॉइल के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेसेस बहुत कम हुई। अगर इनके बीच में स्पेसेस कम है तो इन स्पेसेस में एयर नहीं भर पाएगी। अब हुआ क्या, सीड ने जर्मिनेशन शुरू करा, ये रहा आपका सीड, इसने क्या किया, जर्मिनेशन शुरू करा। अब जर्मिनेशन इसने शुरू किया, इसकी रूट्स निकल रही हैं, रूट्स को चाहिए एयर, रूट्स मांगेंगी एयर, लेकिन हुआ क्या, सॉइल पार्टिकल्स के बीच में तो स्पेसेस ही नहीं है, उसमें तो एयर ही नहीं है, तो रूट्स को एयर मिली नहीं, वो रेस्पायर नहीं कर पाए और फिर सीड का जो जर्मिनेशन है वो दोबारा से रुक गया। तो प्रॉपर स्पेस होना चाहिए, है ना। सॉइल अगर बहुत टाइट हो जाएगी तो एयर, सॉइल पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस कम हो जाएंगे, एयर उसमें नहीं हो पाएगा, ठीक है ना, तो वो रेस्पायर नहीं कर पाएंगे रूट्स, और साथ ही साथ हम बोलते हैं कि रूट्स पेनिट्रेट भी नहीं कर पाती हैं टाइट सॉइल में। तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं जो कि बीज बोने के टाइम पे लिए जाते हैं। ना बहुत गीली मिट्टी हो, ना एकदम सूखी मिट्टी हो, ठीक है, ये सारी बातें ध्यान में रखनी पड़ती हैं। अब एक छोटा सा और टॉपिक है सीड ट्रांसप्लांटेशन का, ये मैं आपको नेक्स्ट सेशन में समझा दूंगी, क्योंकि फिर क्या होगा कि ये वाला सेशन और लंबा हो जाएगा, फिर आप बोलोगे कि मैम वीडियो छोटे छोटे बनाया करो। चलो तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही, अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। आज के सेशन में हमने क्या सीखा, हमने सेकेंड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस के बारे में सीखा कि बीजों को कैसे बोया जाता है, सोइंग की प्रोसेस कैसे होती है। एक हमने ट्रेडिशनल मेथड देखा, मैनुअल मेथड देखा जिसको हम ब्रॉडकास्टिंग कहते हैं, और फिर हमने देखा कि सीड ड्रिल जो कि एक मैकेनिकल मेथड होता है उसको कैसे परफॉर्म किया जाता है और सोइंग के लिए क्या-क्या प्रिकॉशंस लगते हैं, ये भी हमने देख लिया। तो इस सेशन के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करेंगे अपने चैप्टर के कुछ और नए टॉपिक्स को। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Magnet Brains डॉट कॉम उसे विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे प्लेलिस्ट के फॉर्म में अरेंज, तो वो आपके लिए होगा देखना काफ़ी convenient. So do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.